वेल, आज का ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है बिकॉज हम आज बात करने वाले हैं कि अगर आप लोग Stock Market में investment करते हैं, हो सकता है आप अपने फेवरेट mutual funds में investment कर रहे हो और आपके मन में ख्याल आता कि यार मैं हर महीने SIP कर रहा हूँ, क्या वो बेहतर है, या मेरे पास ऑलरेडी कुछ फंड्स है, किसी के पास हो सकता है पचास हज़ार हो, एक लाख हो, दस लाख हो, एक करोड़ हो, तो मैं एक बार में लगा दूं उससे ज़्यादा पैसा मेरा बढ़ेगा, उससे ज़्यादा मुझे रिटर्न्स आएगी, या फिर मैं हर महीने धीरे धीरे करके investment करूंगा तो उससे ज़्यादा बेहतर रिटर्न आएगी। अभी आप मेरे पीछे देख सकते हैं यहाँ पे निफ्टी का एक हमारे पास चार्ट है, बड़े ध्यान से देखिएगा। आज निफ्टी आपको उन्नीस हज़ार दिखता है, अभी हाल ही में बीस हज़ार तक गया, पर अभी अगर हम थोड़ा टाइम पहले जाएं और हम आज से बीस साल पहले चले जाएं, आज से बीस साल पहले आप कहोगे हम दो हज़ार तेईस में हैं तो हम दो हज़ार तीन की बात कर रहे हैं, तो दो हज़ार तीन में लगभग आप देख सकते हो कि हज़ार रुपए के आसपास निफ्टी की वैल्यू थी। तो यहाँ पर हज़ार रुपए के आसपास आप देख सकते हो, है ना, मई जून के अंदर आपको दिख रहा है कि निफ्टी की वैल्यू तकरीबन एक हज़ार रुपये थी। अब एक हज़ार से निफ्टी ने हाई मारा बीस हज़ार दो सौ इक्कीस रुपये का। हाई छोड़ो, अभी हम उन्नीस हज़ार की बात करते हैं, आज उन्नीस हज़ार पर है। हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक सी ए जी आर कैलकुलेटर पर जाते हैं, आप खुद भी इसे कर सकते हो, खुद से प्लानिंग कर सकते हो। किसी ने दो हज़ार तीन में एक हज़ार के हिसाब से, अभी हम एक हज़ार के हिसाब से बात कर रहे हैं, तो उसने कुछ भी investment डाली, उसने एक lumpsum investment कर दी। अब उसने उस टाइम पे एक हज़ार की करी है, दस हज़ार की करी है, एक लाख की करी, जो भी करी, हम सिंपल सी बात पकड़ते हैं कि इनिशियल वैल्यू थी एक हज़ार और आज की रेट में तकरीबन उन्नीस हज़ार है। तो अगर हम बीस सालों की बात करें, जो कि हमारा ड्यूरेशन ऑफ investment था, तो जो हमारा कैगर यहाँ पर आया है, सी ए जी आर यहाँ पर आया है, ये आया है फिफ्टीन पॉइंट एट सिक्स, मतलब कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट हमारे को निफ्टी ने पिछले बीस सालों का डेटा के हिसाब से तकरीबन पंद्रह परसेंट से ऊपर की दी है। आप कहोगे तो कमाल की रिटर्न है, पढ़िए उस इंसान के लिए जिसने सीधा सीधा lumpsum investment करी, हम SIP की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, जिसने इनिशियली एक बार में lumpsum investment करी होगी आज से बीस साल पहले। बीस साल पहले से अब आप कहोगे यार सी ए जी आर तो सीधी सीधी बात है, ठीक है, टेक्निकल्स में नहीं जाते, हम मोटा मोटा ये देख लेते हैं, हजार रुपए की चीज़ उन्नीस हजार की हो गई तो उन्नीस गुना हो गई चीज़, सिंपल। मतलब हम बिल्कुल सिंपल की सिंप्लिसिटी से बात करेंगे, किसी ने एक हज़ार रुपये डाले थे तो उसके उन्नीस हज़ार हो गए, जो कि आप कहोगे उन्नीस गुना पैसा हो गया, ठीक है। और हमारी जो सी ए जी आर था हमारा फिफ्टीन परसेंट प्लस का यहाँ पे सी ए जी आर आ गया, वेरी गुड। अब किसी ने कोई stock अच्छा पिक किया होता, एग्जाम्पल के लिए आज से बीस साल पहले किसी ने देखा कि भाई कौन सा stock अच्छा चल रहा है, उसने अपनी एनालिसिस करी, फंडामेंटल्स देखे और उसने एग्जाम्पल के लिए पिक किया कि मैं यहाँ पे एग्जाम्पल एम आर एफ पे चलता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम एम आर एफ लिख देते हैं और हम एम आर एफ सर्च करते हैं, just a second. So M R F हमारे पास आ गया। आप कहोगे तो बहुत महंगा है यार, एक लाख से ऊपर का आज इसका प्राइस है, बट आज से बीस साल पहले आपके हिसाब से कितना रहा होगा मैक्स? मैं यहाँ पे लेके जा रहा हूँ। अब आप देखिए दो हज़ार तीन का डेटा दिखाता हूँ, एक हज़ार रुपये के आसपास था ये share, तो दो हज़ार तीन में Here you can see 2003 की शुरुआत में तकरीबन ये हज़ार रुपये के आसपास का share था, हज़ार, तेरह सौ, चौदह सौ आपको दिख रहा है। तो एग्जैक्टली इसने एक हज़ार दो हज़ार तीन में टच किया था। तो अप्रैल 2003, 14 अप्रैल 2003 इसकी वैल्यू भी 1000 थी। तो अगर हम 1000 को ही पकड़ लेते हैं और हम यहाँ पर आज का इसका रिफ्रेश कर देता हूँ तो इसका प्राइस आ जाएगा। सो आज एक लाख दस हज़ार का आपको share प्राइस दिख रहा है। सो एक लाख रुपए हम इसका आज का प्राइस पकड़ के चलते हैं। एक लाख दस हज़ार भी लेना चाहो तो आप ले सकते हो, आप कहोगे उन्नीस हज़ार पकड़ रहे हो तो ये भी हम ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर चेंज कर देता हूँ थोड़ी सी फिगर्स आप लोगों के लिए। एक हज़ार रुपये से हम एक लाख पे चलते हैं, तो एक हज़ार से हम एक लाख पे चलते हैं। आज एक लाख के आसपास share हो गया, एक लाख से ऊपर है बट हम एक लाख पकड़ रहे हैं। तो अगर एक लाख का भी share है तो 20 सालों के अंदर ये सी ए जी आर है 25.89% का, और अगर आप एक लाख दस हज़ार एग्जैक्ट लेना चाहते हो तो एक लाख दस हज़ार के हिसाब से 26.49 है। अभी मैं एक लाख पकड़ रहा हूँ, थोड़ी हमारी कैलकुलेशन ईजी रहेगी। तो 25% प्लस, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ आपके लिए, किसी ने stock में पैसा डाला, एक अच्छा stock पिक किया, और ऐसे और भी स्टॉक्स हैं, एग्जाम्पल्स आपको कई मिल जाएंगे, अभी मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो मुझे बेसिकली सिमिलर वैल्यूज लेनी थी कि निफ्टी का प्राइस और stock का प्राइस बराबर हो आज से 20 साल पहले, तो मैंने एमआरएफ का share लिया यहाँ पे, जस्ट फॉर, uh, यहाँ पे हमने एजुकेशन पर्पस के लिए एमआरएफ ले लिया। तो किसी ने अगर एग्जाम्पल उसने कुछ भी investment डाला, 1000 के भाव पे share उठाया, तो 1000 का share आज 1 लाख प्लस का हो गया। और यहां पर सी ए जी आर जो रिटर्न्स है वो 25% प्लस की है हमारी। पर आप कहोगे यार ये तो 100 गुना रिटर्न्स है, 100 टाइम्स पैसा हो गया। किसी का 1 लाख रुपया 20 सालों में 1 करोड़ बन गया और किसी का 1 लाख रुपया 19 लाख रुपया बन गया। दोनों बहुत अच्छे रिटर्न्स हैं, पर अब ये दोनों ही एग्जाम्पल हैं lumpsum investment के। और हम सब इंटरनेट पर बहुत सारे लोग आप सुनते हैं, बहुत सारे लोगों को आप सुनते हैं जो बात करते हैं एस आई पीस करो, एस आई पी करो। तो आप लोगों के मन में जरूर ख्याल आता होगा कि यार बेटर क्या है, एस आई पी बेटर है या फिर लमसम बेटर है। आइए आगे कुछ डेटा देखते हैं। सो, अब आप यहाँ पर स्क्रीन पर देखिए, हमने आपके लिए निफ्टी 50 का डेटा स्क्रीन पर लिखा है। यहाँ पर हमने 10, 15 और 20 साल की रिटर्न्स की बात करी है कि अगर कोई आदमी कहता है यार मैं stock तो पता नहीं अच्छा पिक कर पाता है नहीं कर पाता, हो सकता है मैं एमआरएफ की जगह किसी और stock में पैसा लगा देता और हो सकता है वो stock आज गिर जाता, तो I do not know. So हमने सिंपली निफ्टी 50 पे बेट किया होता और निफ्टी 50 पे ही अगर हमने investment करी होती, जिसे हम इंडेक्स इन्वेस्टिंग भी कहते हैं, तो इंडेक्स की रिटर्न क्या रही एसआईपी मीडियम से, और अगर किसी ने लमसम में पैसा डाला होता तो क्या होता।
तो अगर किसी ने 10 साल पहले लमसम किया होता निफ्टी के अंदर तो उसे रिटर्न्स मिले होते 13.24 परसेंट के, और SIP से उससे बेटर रिटर्न्स मिले 13.75 परसेंट के। तो पिछले 10 सालों का डेटा ये बोलता है कि SIP बेटर है। अगर हम 15 साल का डेटा उठा लें तो SIP ने रिटर्न्स दिए 12.92 परसेंट के, और इसके अंदर आपको पता है कि बीच में कई बार मार्केट में करेक्शन भी आया है, और लमसम ने 8.77 परसेंट रिटर्न दिए। तो लमसम ने उल्टा कम रिटर्न्स दिए। और 20 साल के अंदर अगर आप देखो तो SIP ने 14.03 परसेंट के रिटर्न्स दिए, और यहाँ पर जो लमसम की रिटर्न्स है वो 16.64 परसेंट की है। आप कहोगे अभी तो हम 15 पॉइंट समथिंग देख रहे थे। बेसिकली डेटा की जो डेट्स हैं वो अलग अलग हो सकती हैं, तो अभी मैंने जो डेटा लिया वो आपके सामने मैनुअली लिया है और ये एक रिपोर्ट का डेटा है, तो उनकी डेट्स अलग होंगी, तो थोड़ा सा रिटर्न का उसी में फर्क है, क्योंकि पहले 1000 से भी कम वैल्यू थी तो वो 20 साल की रिटर्न इस तरीके से ली गई है। तो यहाँ पर तकरीबन आपको समझ आ रहा है कि 20 सालों के अंदर जाके 20 सालों में एक डिफरेंस है SIP और लमसम के अंदर कि लमसम ने बेटर रिटर्न्स दिए हैं। अदरवाइज पिछले 15 साल और 10 साल में हम देख रहे हैं SIP की बेटर रिटर्न है, ऐसा क्यों? और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ऐसे कौन से mutual funds हैं जिसमें आपको ज्यादातर आपको लमसम में ज्यादा रिटर्न्स मिलेंगे, और ऐसे कौन से mutual funds हैं जिसमें आपको ज्यादातर टाइम SIP में ज्यादा रिटर्न मिलेंगी। तो ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इसके ऊपर मैंने देखा इंटरनेट में बहुत कम लोग बात करते हैं, बट आज हम इसके ऊपर डिटेल में बात करेंगे। तो अब SIP का बेनिफिट क्या होता है? SIP का बेनिफिट ये होता है, मान लीजिए मार्केट बहुत अच्छी चल रही है, अब ऐसा तो आप कहेंगे 2008 से पहले भी चल रही थी, है ना, हर्षद मेहता के टाइम से भी पहले चल रही थी। अब मार्केट बहुत अच्छी चल रही होती है तो एक बुल रन चल रहा होता है, सब बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक हो जाते हैं, सब मार्केट में पैसा लगा रहे होते हैं। अब उसके बाद अगर मार्केट में कोई डिप या करेक्शन आता है या क्रैश आता है तो लोग पैनिक में आ जाते हैं और वहां पर जाके ना वो स्टॉक्स को बेचने लग जाते हैं, अपने पोर्टफोलियोज को बेचने लग जाते हैं, म्यूचुअल फंड से भी investment बाहर निकाल लेते हैं। तो अब जब भी कोई क्रैश या पैनिक लाइक सिचुएशन होती है तो यहां पर दो चीजें होती हैं। ऑलवेज जिस इंसान ने यहां पर investment किया उसे हमेशा कम रिटर्न्स आएंगे लॉन्ग रन में। लॉन्ग रन में हम सबको पता है मार्केट इवेंचुअली रिकवर करेगी और ऊपर जाएगी, पर जिसने मार्केट के टॉप पे, पीक पे पैसा लगाया होगा उस लिए उस आदमी की रिटर्न्स कम होंगी। यहां पर अगर आप lumpsum investment देख रहे हो पिछले पंद्रह सालों के अंदर जो लमसम की रिटर्न्स हैं वो कम आई है। उसका एक सबसे बड़ा रीजन है 2008 का क्रैश, क्योंकि उससे पहले जिसने investment करी होगी उसने बहुत अच्छे टाइम पर, बहुत अच्छे जब मार्केट की वैल्यूएशन ओवर वैल्यूड थी तब उसने इन्वेस्टमेंट्स करी, और उसके बाद जब मार्केट गिरी तो उसमें कुछ खास रिटर्न्स ही नहीं आए, और मार्केट ने धीरे धीरे इवेंचुअली ग्रो तो किया तो रिटर्न्स तो आए, पर SIP वाले को बेटर क्यों आए? क्योंकि SIP जो इंसान कर रहा था वो जब मार्केट गिर भी रही थी, गिर रही थी, वो हर बार इन्वेस्टमेंट्स करता जा रहा था। तो यहां पर क्या हो जाता है, यहां पर एवरेजिंग हो जाती है। क्योंकि यहां पर एवरेजिंग हो जाती है तो गिरती हुई मार्केट में भी पैसा लग रहा है और बढ़ती हुई मार्केट में भी पैसा लग रहा है। तो जो लोग इक्विटी mutual funds में इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, अगर आप इक्विटी म्यूचुअल फंड मतलब Stock Market में पैसा लगाते हो तो आपके लिए SIP बेटर रहेगा। बट कब?
जब आपका विजन लॉन्ग टर्म है, जब आप 10 साल से ऊपर का सोच रहे हो, क्योंकि पाँच साल में वी डू नॉट नो कि मार्केट में क्या होने वाला है ना, तो फिर तो लमसम वाले के लिए भी रिस्क है। तो अभी हम सिर्फ लमसम और SIP की बात करें तो SIP बेटर है अगर आप इक्विटी mutual funds में पैसा लगा रहे हो, अगर आप Stock Market इन्वेस्टिंग करते हो, large cap, mid cap, small cap, कहीं पर भी पैसा लगा रहे हो, तो आपको SIP में बेटर रिटर्न्स मिलेंगी, क्योंकि मार्केट की करेक्शंस में आपकी एवरेजिंग हो जाएगी और आप पैनिक में नहीं आओगे। आप किसी ने यहां पर एक करोड़ रुपए लगाया और 2008 की हम बात करें, जब सेंसेक्स आपको देख रहा है 50% से ऊपर, ऑलमोस्ट 59% करेक्शन आया था मार्केट में, तो 59% मतलब किसी का एक करोड़ रुपया सिर्फ 40 लाख रुपए रह गया, तो वो क्या करता है यार, 40 लाख तो बच जाए, ये तो और गिर सकता है, तो वो 40 लाख पे बेच भी देता है, तो पैनिक लाइक सिचुएशन क्रिएट होती है। पर जो लोग एस आई पीज करते हैं वो धीरे धीरे पैसा डाल रहे हैं, तो धीरे धीरे पैसा डालने में ना इतना पैनिक नहीं आता। ठीक है, किसी ने यहाँ पर दस हजार रुपए डाले, फिर थोड़ी मार्केट गिरी, फिर उसने दस हजार डाल दिए, फिर और गिरी दस हजार डाल दिए, तो गिरती हुई मार्केट में डालता हुआ चला गया, उसके रिटर्न्स नहीं बने। पर जैसे ही मार्केट ने थोड़ा सा बाउंस बैक किया, उसको देखा हाँ मेरा पोर्टफोलियो ठीक चल रहा है। अब यहाँ पर SIP को हमने समझ लिया। अब लमसम कब बेटर है, कौन से mutual funds में लमसम की रिटर्न बेटर है? देखो, जहां पर आपको पता है कि मुझे एक फिक्स रिटर्न मिलेगा, एग्जाम्पल मैं आपको समझाता हूँ, फिक्स रिटर्न जैसे कि डेट mutual funds, अगर आप डेट में पैसा लगाते हो, इनफैक्ट आपको ELSS में भी देखोगे तो ELSS के अंदर, इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम के अंदर भी अगर आप इन्वेस्टमेंट्स करते हो तो आपको लमसम में बेटर रिटर्न्स मिल जाते हैं। और अगर आप कोई ऐसे <clears throat> म्यूचुअल फंड जहां पे आपको पता है कि मेरी जो ग्रोथ है वो सिर्फ मार्केट फ्लक्चुएशंस के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, तो अब पॉइंट यहां पर ये आता है कि अगर किसी ने पैसा डाला, उसने यहां पर एक करोड़ रुपए डाला और एक करोड़ रुपए के ऊपर हमें पता है यार कि डेट है तो लोन दे रहे हैं, लोन दे रहे हैं तो लोन के हिसाब से इंटरेस्ट आएगा तो आएगा ही आएगा। अगर मैं धीरे धीरे investment करूंगा तो मेरे यहाँ जो एक करोड़ का पोर्टफोलियो है वो धीरे धीरे बिल्ड होगा। अगर मेरे पास कुछ पैसा पड़ा है तो अगर मैं ऑलमोस्ट एक lumpsum investment कर देता हूं तो मेरे रिटर्न्स के चांसेस ज्यादा होंगे। बिल्कुल सिंपल सी बात है यार, आप एफडी कराते हो, आप एफडी कराते हो तो एफडी पे रिटर्न्स आते हैं। अब आप, अगर आप एफडी की जगह आरडी कराओ तो there is a concept called recurring deposit. एक तो होता है fix deposit versus recurring deposit. Recurring deposits उन लोगों के लिए अच्छा होता है जो धीरे धीरे करके पैसा जोड़ना चाहते हैं, जॉब कर रहे हैं, हर महीने सैलरी आ रही है। सिमिलरली एसआईपीज भी उन लोगों के लिए बेटर हो जाती हैं जिनके पास इनिशियली एक बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, बट वो धीरे धीरे करके अपना एक बड़ा, आप कह सकते हो कि वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं, तो SIP बेटर है। और अगर आप Stock Market में investment कर रहे हो तो SIP डेफिनेटली बेटर है। पर अगर आपके पास एक बड़ा अमाउंट पड़ा हुआ है तो उसे भी आप अच्छी जगहों पर investment कर सकते हो और उसके बाद आपको एक लमसम के ऊपर रिटर्न्स आएंगी। एक और मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, आप इससे समझोगे, क्योंकि लोग ना सिर्फ SIP और लमसम की वीडियो बना रहे हैं तो उसी के ऊपर बात करेंगे, बट देखो ये वीडियो कौन लोग देख रहे हैं, या तो जो हर महीने पैसा कमा रहे हैं, या फिर जिनके पास एक अमाउंट है, या फिर वो लोग भी जिनके पास पैसा भी है थोड़ा सा और हर महीने भी कमा रहे हैं। अब मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, रियल एस्टेट। आप कहोगे यार रियल एस्टेट ये तो इसके लिए बहुत सारे पैसे चाहिए। ऐसा नहीं है। आप समझो, आप इंटरनेट पे जो रियल एस्टेट में बोलते हैं ना कि इतने परसेंट की रिटर्न आई है, इतने परसेंट की ग्रोथ आई है, उसे हटा दो, क्योंकि रियल एस्टेट में ना दो तरीके से पैसा लगता है, एक वाइट मनी भी लगता है, ब्लैक मनी भी लगता है। तो ब्लैक मनी का ना मतलब जो अनअकाउंटेड मनी होता है उसका कोई डेटा इंटरनेट पर अवेलेबल नहीं होता है ना। कोई अगर इनफैक्ट कोई कंपनी भी जो होती है ना, लिस्टेड कंपनीज भी, जब अपनी कोई बड़ी फैक्ट्री या बड़ी प्रॉपर्टी बेचती हैं तो पेपर्स में तो दिखाती हैं कि सौ करोड़ की फैक्ट्री बिकी, हो सकता है वो डेढ़ सौ की बिकी हो, तो वो पचास करोड़ कहाँ गया, है ना, बड़ा अमाउंट होता है। तो रियल एस्टेट के अंदर बड़ी बड़ी ट्रांजैक्शंस होती है और इंडिया जैसी कंट्री के अंदर ब्लैक मनी इन्वॉल्व रहता ही है रियल एस्टेट के अंदर। दुबई में हम बात नहीं कर रहे। तो रियल एस्टेट के अंदर एक इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, मान लीजिए कोई आदमी एक लमसम investment करता है, उसने बीस साल पहले घर खरीदा। अब आप कहोगे यार बीस साल पहले तो प्रॉपर्टी के रेट तो सर क्या ही थे यार, हमें पता है क्या ही वैल्यू थी, आज क्या हो गई है ना। तो ऐसा हमने बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखे, बहुत सारे देखे। तो हो सकता है किसी ने सिर्फ दस लाख रुपए का घर लिया हो और आज वो दो करोड़ का हो गया हो, है ना। पॉइंट यहां पर ये आता है, मान लीजिए उस टाइम पर किसी के पास दस लाख रुपए थे, है ना, या फिर नहीं भी थे। आपको के नहीं भी थे मतलब नहीं भी थे इन द सेंस उसके पास पांच लाख ही थे। अब यहां पर क्या हो सकता है कि उसने पांच लाख रुपए की तो लमसम कराई और जो वो SIP करना चाहता था उसके बदले में उसने EMI करा ली, तो उसकी प्रॉपर्टी भी अपनी हो गई, उसकी प्रॉपर्टी की वैल्यू भी बढ़ गई, प्लस उसने उसके लिए वो एक एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी दी तो उस प्रॉपर्टी से रेंट भी earn किया। अब ये एग्जाम्पल जो है ये बहुत सारे लोगों के लिए एक आई ओपनर हो सकता है अगर आप थोड़ा सा टाइम लगाओ इसे समझने के लिए। This is how you create wealth in life. आपको आगे बढ़ने के लिए एक लेवरेज चाहिए होता है। यहाँ पर ये EMI जो कराई है, जो लोन लिया, एक लेवरेज है। तो अगर आज आप लोगों के पास पैसा है, मान लीजिए कोई लमसम अमाउंट है, आज उस प्रॉपर्टी की वैल्यू दो करोड़ है, हमें नहीं पता आज से बीस साल बाद कितनी होगी। और when I talk about property, मैं बेसिकली उस प्रॉपर्टी की बात करता हूँ जब लैंड इन्वॉल्व होती है ना, वो मैं अपार्टमेंट्स की बात कम करता हूँ। तो यहाँ पर हम बात करें, मान लीजिए किसी पास दो करोड़ है या दो करोड़ की प्रॉपर्टी है, दो करोड़ नहीं है, एक करोड़ है, और आपको हर महीने कुछ अच्छी खासी इनकम भी आती है, तो एक करोड़ रुपए का आपका लमसम investment भी हो सकता है। और इसी तरीके से एक करोड़ रुपए का लोन भी हो सकता है, उसकी EMI हो जाएगी। तो यहां पर एक एग्जांपल वो ले रहे हैं हम जहां पर आप एक लमसम के साथ SIP टाइप में भी investment कर सकते हो। तो हर महीने investment करने को सिस्टमेटिक investment कहते हैं, और वो सिस्टमेटिक investment लोग सिर्फ Stock Market में समझते हैं। आपकी investment है, आप उसे डाइवर्सिफाई कर सकते हो, है ना। तो ये एक एग्जाम्पल है। अब इस एग्जाम्पल के अंदर आपने करी धीरे धीरे करके भी, मतलब EMI भरी, बट आपको एक बड़ा प्रॉफिट दिखता है, एक बड़ी वेल्थ क्रिएट होती है। तो लाइफ में ना हमें बड़ी वेल्थ क्रिएट करने की तरफ फोकस करना चाहिए।
अब रियल एस्टेट के अंदर और Stock Market में क्या डिफरेंस है? पीटर लिंच एक बात कहते हैं कि Stock Market में investment करने से पहले आपको अपना घर खरीदना चाहिए। आप कहोगे क्या बातें हो रही हैं यार, लोग तो कहते हैं रेंट पे रहना चाहिए, और आप पीटर लिंच की बात कर रहे हो जो इतने सक्सेसफुल इन्वेस्टर हैं, और वो बोल रहे हैं पहले अपना घर खरीदना चाहिए। मतलब जो इंटरनेट पे लोग बात कर रहे हैं सब बेकार बातें कर रहे हैं। देखिए मैं आपको समझाता हूँ, वो अपनी कैलकुलेशंस देते हैं लोग, मैं कुछ गलत बात नहीं बोल रहा, बट पीटर लिंच ऐसा क्यों बोलते हैं कि आपको Stock Market में investment करने से पहले अपना घर खरीदना चाहिए? क्योंकि वो ये समझाते हैं कि जब हम घर खरीदते हैं तो हम बहुत रिसर्च करते हैं, हम पीयर कंपैरिजन करते हैं, हम वहाँ पे जहाँ पे भी पीयर कंपैरिजन मतलब Stock Market में पीयर कंपैरिजन होता है कि आप और स्टॉक्स देखते हो अलग-अलग कंपनीज के, उनमें कंपैरिजन करते हो। आप जब एक घर खरीदते हो तो आप आसपास के घर देखते हो, उनकी देखते हो कि क्या रेट चल रहा है, क्या सर्कल रेट चल रहा है, उस सेक्टर के अंदर ग्रोथ आ रही है नहीं आ रही, हॉस्पिटल नियर बाय है नहीं है, एम्यूनिटीज़ देखते हो, आप बहुत सारी चीज़ें देखते हो, क्योंकि आपको एक बहुत बड़ा अमाउंट जा रहा होता है और आप बहुत सोच समझ के डिसीजन लेते हो। पर जब stock खरीदने की बात करते हैं तो आप किसी की एडवाइस पे, किसी को इंटरनेट पे सुना, किसी फ्रेंड ने बोला और आपने खरीद लिया, तो किसी ने एक टाइम पे वीडियोकॉन के शेयर्स खरीदे, गिर गए, किसी ने एक टाइम पे येस बैंक के शेयर्स खरीदे, गिर गए, किसी ने वोडाफोन के शेयर्स खरीदे, गिर गए। तो समझ नहीं आता कि क्या किया जाए, क्योंकि आपने किसी के सुन के investment कर दी, बट रियल एस्टेट में आप सिर्फ किसी के सुन के investment नहीं करते हो। दूसरी चीज पीटर लिंच ऐसा क्यों कहते हैं कि जब आप घर खरीदते हो तो आप उसे बेचने के बारे में नहीं सोचते जब आप उसे खरीद रहे होते हो, आप उसे होल्ड करने के बारे में सोचते हो कि मैं इसे खरीदूंगा और फिर मैं इसे होल्ड करके अपने पास रखूंगा। आप ट्रेडिंग के बारे में नहीं सोचते कि खरीदा और बेच दिया प्रॉफिट में। सिमिलरली जब हम Stock Market की बात करते हैं, वॉरेन बफे क्या बोलते हैं कि उनका फेवरेट होल्डिंग टाइम क्या है। किसी भी stock को जब वो खरीदते हैं तो कितने टाइम के लिए होल्ड करते हैं? वो कहते हैं फॉरएवर। जब मैं किसी stock को खरीद रहा हूं तो मेरा फेवरेट होल्डिंग पीरियड है फॉरएवर। जब तक उस कंपनी के साथ कुछ बहुत ज्यादा गलत नहीं होता तो मैं उसे खरीद लेता हूं। पीटर लिंच इसीलिए बोलते हैं कि अगर आप पहले अपनी प्रॉपर्टी खरीदते हो तो आपको पेशेंस रखना आ जाता है, बट Stock Market में लोगों को हर दिन पैसा चाहिए। लोग कई बार मेरे से मिलते हैं और बोलते हैं सर कुछ ऐसा बता दो जिससे Stock Market से हर दिन कमाई हो जाए, है ना, हर दिन कमाई ही हो, लॉस तो चाहिए ही नहीं। तो मैं साफ बोलता हूँ ऐसा मेरे पास तो कुछ नहीं है भाई, है ना। यहाँ पर पॉइंट यहाँ पर क्लियर है कि अगर आप SIP कर रहे हो तो भी आपको पेशेंस चाहिए, आप लमसम कर रहे हो तो भी आपको पेशेंस चाहिए, और अगर आपको लॉन्ग टर्म में वेल्थ क्रिएट करनी है तो और कोई मैजिक फॉर्मूला नहीं है पेशेंस के अलावा लॉन्ग टर्म में। और इसके अलावा अगर आपको मिड टर्म में पैसा चाहिए तो फिर अपना बिजनेस करने से बेटर कुछ नहीं है, क्योंकि आपको यार 10-20 साल में हम बुढ़ापे में जाके अमीर होंगे तो उसका क्या फायदा, तो फिर आप अपना बिजनेस करो, क्योंकि यहाँ पे हम investment करके अमीर बनने की बात कर रहे हैं। तो चाहे रियल एस्टेट हो चाहे Stock Market हो, आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। और अगर आपको लग रहा है मुझे इमीडिएटली पैसा चाहिए, हर रोज पैसा चाहिए, तो फिर मेरी वीडियोस मत देखो, ड्रीम इलेवन पर जाके टीम बनाओ, उसमें फिर हो सकता है रोज आपको पैसे की कमाई हो जाए, क्योंकि मुझे उसका कोई आइडिया नहीं है, पर लोग ऐसा बोलते हैं। So jokes apart, point is clear कि अगर आपको लॉन्ग टर्म में वेल्थ चाहिए, इन्वेस्टिंग इज फॉर यू। अगर आपको मीडियम टर्म में वेल्थ चाहिए, then you start your own business, अपना कुछ बिजनेस कीजिए, शायद आपको मीडियम टर्म में अच्छी ग्रोथ मिल जाए।
और अगर आपको शॉर्ट टर्म में पैसा चाहिए तो फिर आप ड्रीम इलेवन पे टीम बनाइए या कसिनो चले जाइए, उसमें तो आप एक रोले पे बैठेंगे, रेड एंड ब्लैक पे बेट लगाएंगे, ऑड एंड ईव पे बेट लगाएंगे, आपके फेवर में चला गया तो आपका पैसा डबल हो जाएगा सीधा सीधा, या फिर आपका नंबर आ गया तो छत्तीस गुना हो जाएगा, या फिर आप सब हार जाओगे। सो पॉइंट इज क्लियर कि यार लाइफ में वेल्थ बनती है लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म में पैसा आता है और जिस स्पीड में आता है उस स्पीड से जाता भी है। और अगर आप खुद का कोई बिजनेस कर रहे हैं, इनफैक्ट कई लोग ट्रेड करते हैं, तो अगर आप ट्रेडिंग करके पैसा बनाना चाहते हैं तो फिर वो आपका बिजनेस होना चाहिए। लोग अपने बिजनेस से पैसा बनाते हैं, है ना। पार्ट टाइम प्रोफेशंस एक अलग चीज़ है। सो, यहां पर आज इस वीडियो में हमने समझा कि लॉन्ग टर्म में अगर आप इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हो, एसआईपी कर रहे हो, बहुत अच्छी चीज़ है। आपको ऐसी जगह जहां पे आपको लगता है कि अगर एक सर्टेन अमाउंट ऑफ रिटर्न्स आएंगे तो फिर आप लमसम कर सकते हो, उसमें आपको एसआईपी से बेटर रिटर्न्स आएंगे। तो हमने देखा कि अगर आप ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स में पैसा लगाते हो जहां पे हमें पता है कि एक लीनियर ग्रोथ रहेगी, एग्जांपल डेट mutual funds में, और हमने बात करी कि ईएलएसएस में भी लमसम में बेटर आपको रिटर्न्स मिलती हैं, तो ऐसे फंड्स जिसमें आपको लीनियर ग्रोथ मिलेगी उसमें लमसम इन्वेस्टमेंट्स बेटर रहते हैं। पर अगर आपका पैसा इक्विटी mutual funds के अंदर लगा हो, मतलब Stock Market में आप इन्वेस्टमेंट्स करते हो, अब वो चाहे इंडेक्स फंड्स हो, चाहे large cap, mid cap, small cap, आप जिस मर्जी की बात करें, तो वहां पर आपके लिए एस आई पीज बेटर परफॉर्म करती हैं। और ये मैं नहीं बोल रहा, ये डेटा बोल रहा है, तो डेटा आपके सामने है कि एस आई पीज ने बेटर रिटर्न्स दिए हैं। एंड आपको स्टॉक्स अगर आप अच्छे सेलेक्ट कर लेते हो तो आपको ट्रिमेंडस ग्रोथ मिल सकती है। पर अगेन यहाँ पर एक सब्जेक्ट आता है कि अच्छे स्टॉक्स कैसे पिकअप करें। तो अच्छे स्टॉक्स कैसे पिकअप करने हैं ये हम इसके ऊपर अलग से वीडियो बना सकते हैं अगर आप बोलेंगे तो। सो, अगर आपको कैसे अच्छे स्टॉक्स पिक करने हैं, कैसे आप फंडामेंटल एनालिसिस खुद से कर सकते हो, अगर आपको ये जानना है तो नीचे आप कमेंट कीजिएगा yes I want a video. अगर आप लिखेंगे आई वांट अ वीडियो तो मैं समझ जाऊंगा कि आप लोगों को वीडियो चाहिए, एंड बहुत जल्दी इस चैनल पे वो वीडियो आएगी क्योंकि हम ऑडियंस डिमांड के अकॉर्डिंग वीडियोस बना रहे हैं। फाइनली अगर आप Stock Market में investment शुरू करना चाहते हैं उसके लिए आपको एक डीमेट अकाउंट चाहिए होगा। आप फ्री में जाके अपना डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। So do check out and अपना फ्री में जाके आप डीमेट अकाउंट खुलवाइए, mutual funds में investment कीजिए, एसआईपी शुरू कीजिए, इनफैक्ट आप स्टॉक्स में भी डायरेक्टली investment शुरू कर सकते हैं। और इस वीडियो को अपना प्यार देने के लिए आप लाइक कर सकते हैं। अगर आप इस वीडियो पर पहली बार आए, इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए जिससे आने वाली एक भी वीडियो आप मिस ना करें। I will see you in the next video. Till the time you share this video, go self made and जय हिंद।